नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में हम दोस्तों mutual fund FD यानी कि fixed income mutual fund के बारे में जानने वाले हैं। Fixed income mutual fund जिसका कि ऐड आप टीवी पे लगातार देखते आ रहे हैं, अभी आईपीएल में पूरा ऐड उसी का आता है, fixed income mutual fund, fixed income mutual fund. यानी कि जिसको भी mutual fund से डर लगता है, जो फिक्स्ड इनकम प्राप्त करना चाहते हैं mutual fund में, वो fixed income mutual fund में इन्वेस्ट करें। दो दोस्त होता है, दोस्त बोलता है देखो मैं मार्केट से दूर रहता हूँ, दूसरा दोस्त बोलता है कि देखो कुछ ऐसा भी फंड होता है जो तुम्हारी तरह मार्केट से दूर रहता है, वो होता है fixed income mutual fund. तो इसी के बारे में हम लोग वीडियो में पूरा विस्तार से जानने वाले हैं। अगर आप बिगनर हैं, mutual fund में कभी इन्वेस्ट नहीं किए हैं तो आप ये वीडियो जरूर देखिए, आपको समझ में आएगा कि fixed income mutual fund होता क्या है। तो बिगनर के लिए स्पेशल है वीडियो, क्या क्या आपको बताएंगे वो सब वीडियो में आगे आपको पता चलने वाला है। तो सबसे पहले हम थोड़ा बेसिक बातें जान लेते हैं कि mutual fund होता क्या है। सबसे पहले आप समझिए कि कोई फूल होता है, फूल को अगर बहुत सारा फूल एक मिला देते हैं तो गुलदस्ता बन जाता है। उसी तरह से mutual fund में क्या होता है कि शेयर होता है बहुत सारा, और बहुत सारा शेयर को अगर एक जगह मर्ज करके किसी को अगर अलॉट कर किया जाता है तो वो mutual fund होता है। mutual fund में क्या होता है कि एक फंड मैनेजर होता है, उसमें आपको टेंशन नहीं लेना है, आपको सिर्फ चूज करना है, अपना फंड मैनेजर को चूज करना है या भी जो भी उसमें फंड दिख रहा है उसको चूज करना है। वो पैसा कहाँ इन्वेस्ट करना है वो अपना तरीके से सोचना है या फिर उस पर भरोसा करके छोड़ देना है। वो फंड मैनेजर मैनेज करता है आपके फंड को, आपको फंड मैनेज उसमें नहीं करना होता है, तो वो mutual fund होता है। इसके बारे में विस्तार से हम लोग आगे किसी वीडियो में जानेंगे। फिलहाल हम लोग जानते हैं कि fixed income mutual fund होता क्या है। mutual fund बेसिकली जो होता है वो चार तरह का होता है। एक होता है इक्विटी फंड। इक्विटी फंड में क्या होता है कि इसमें जितना भी पैसा आप इन्वेस्ट करते हैं वो शेयर मार्केट में इन्वेस्ट होता है, स्टॉक में लगता है। इसमें जो भी पैसा आपको मिलेगा या जो भी आपको नुकसान होगा वो को पूरा का पूरा मार्केट पर डिपेंड होता है, इसलिए यह हाई रिस्क का फंड होता है। इक्विटी जो होता है वो हाई रिस्क का फंड होता है। दूसरा होता है debt fund. Debt fund में क्या होता है कि आप जितना भी पैसा इन्वेस्ट करते हैं वो सारा आपका fixed income securities में इन्वेस्ट करता है होता है, या फिर बॉन्ड में होता है, या फिर जो भी ट्रेजरी बिल या जो भी money market से मनी से संबंधित मार्केट है उसमें इन्वेस्ट होता है। इसको बोलते हैं debt fund. और debt fund को ही बोला जाता है fixed income mutual fund. तो आज हम लोग इसी debt fund के बारे में विस्तार से जानने वाले हैं, पूरा चर्चा करेंगे, इस पर आपको पूरी बातें समझाएंगे, सब कुछ समझाएंगे आसान भाषा में। वीडियो थोड़ा लंबा होगा दोस्तों, तो वीडियो को छोड़ के जाइएगा मत, वीडियो छोड़ के जाइएगा तो फिर बाद में आपको समझ में नहीं आएगा। तीसरा जो फंड होता है mutual fund में वो होता है बैलेंस या हाइब्रिड फंड। इसमें क्या होता है कि आधा इक्विटी आधा डेट ऐसे बैलेंस करके एक फंड बनाया जाता है, ताकि जिसमें जिसको कि ज़्यादा रिस्क नहीं भी लेना है और कम भी रिस्क नहीं लेना है, थोड़ा बीच बीच का प्राप्त करना है, तो उसके लिए होता है बैलेंस फंड, उसमें आपको ठीक ठाक रिटर्न मिलता है। और चौथा होता है जो दोस्तों वो सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड। अब सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड क्या होता है कि अगर आप रिटायरमेंट लेना का प्लान लेना चाह रहे हैं, या फिर बच्चों के शिक्षा के लिए फंड चाह रहे हैं, या फिर और भी मतलब कोई भी पर्पस ओरिएंटेड जो फंड होता है वो होता है सॉल्यूशन ओरिएंटेड फंड। तो ऐसे भी बहुत सारे mutual fund होते हैं जिसमें आपको प्रोवाइड कराया जाता है। तो हम लोग आइए बात करते हैं debt fund के बारे में, यानी कि मेन का आज का मकसद क्या है। आज का मकसद भूलना नहीं है, आज का मकसद है fixed income mutual fund, इसी के बारे में जानेंगे। बाकी चीजें जो है वो बाद में कभी जानेंगे, जब आप रिक्वेस्ट करेंगे तो उस पर हम लोग वीडियो बनाएंगे। तो आइए मकसद पे चलते हैं दोस्तों। मकसद है सीधा debt fund. तो debt fund होता क्या है कि debt fund में जब आप इन्वेस्ट करते हैं तो आपका सारा का सारा पैसा जो है वो फिक्स्ड इनकम वाले फंड में जमा होता है। फिक्स्ड इनकम जिसमें मिलता है उसी में इन्वेस्ट किया जाता है। जैसे ट्रेजरी बिल होता है, corporate bond होता है, commercial papers होता है या government securities होता है, और जो भी money market से संबंधित जो भी फंड होता है उसमें आपका सारा पैसा लगाया जाता है। मतलब कोई भी डायरेक्ट स्टॉक में पैसा इसमें नहीं लगाया जाता है। तो इससे क्या होता है कि आप इसमें जो प्री डिसाइडेड मैच्योरिटी डेट हो जाता है, ये सब जैसे securities है वो सब कब मैच्योर करेगा सब पहले से डिसाइड रहता है, और Interest Rate भी इसमें पहले से पता रहता है कि कितना मिलने वाला है। तो इसमें क्या होता है कि आपका जो भी इनकम होने वाला है लगभग फिक्स्ड हो जाता है, पहले से पता चल जाता है कि लगभग इतना इनकम होने वाला है। तो इसीलिए इसको बोला जाता है debt fund को fixed income mutual fund. इसमें क्या है कि इसमें आपका बस स्टॉक में पैसा लगा नहीं तो ये इफेक्ट नहीं करता है मार्केट से, चाहे मार्केट चढ़े या गिर जाए उससे कोई मतलब आपको नहीं है, आपका पैसा मार्केट पे डिपेंड नहीं करता है। तो इसलिए दोस्तों काफ़ी लो रिस्क का ऑप्शन होता है, लो रिस्क होता है, नहीं के बराबर इसमें रिस्क होता है। तो इसमें आपको पैसा इन्वेस्ट करने में आपको डरना नहीं है कि आपका पैसा डूबेगा। हाँ, ये भी एक तरह का mutual fund ही होता है, लेकिन ये मार्केट से संबंधित नहीं होता है, जैसा कि आपको ऐड में बार बार बताया भी जाता है। अब देखते हैं कि इसमें क्या क्या बेनिफिट मिलता है। तो पहले जानते हैं फीचर क्या क्या है। तो फीचर क्या है कि इसमें आपको fixed income securities में सारा इन्वेस्टमेंट जाता है, कोई भी पैसा इस स्टॉक में नहीं जाता है। दूसरा क्या है इसमें कि आपको प्री डिटरमाइंड मैच्योरिटी डेट मिल जाता है, पहले से पता हो जाता है कि कब मैच्योर होगा, एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, ये सब आपको पहले से पता रहता है। रिटर्न में स्टेबिलिटी मिलता है, आपका पैसा कितना परसेंट में रिटर्न मिलेगा वो लगभग लगभग स्टेबल होता है। अब बोला कि आठ परसेंट होगा तो थोड़ा बहुत कम सेवन पॉइंट नाइन या एट पॉइंट वन भी हो सकता है, लेकिन ऐसा नहीं कि आठ परसेंट बोला तो पाँच परसेंट हो जाएगा या बारह परसेंट हो जाएगा, ऐसा नहीं होता है इसमें। और रिस्क जो होता है वो लो टू मॉडरेट होता है। मॉडरेट मॉडरेट भी उसमें होता है जिसमें आपको ज़्यादा रिटर्न मिलता है, नहीं तो ज़्यादातर में इसमें लो रिस्क नहीं होता है। और इसमें आपको एक और चीज़ मिल जाती है लिक्विडिटी की, जो कि आपको एफडी में नहीं मिलता है। एफडी को आप समय से पहले प्रीमेच्योर क्लोज नहीं कर सकते हैं, या फिर अगर आप ज़रूरत पड़ने पर प्रीमेच्योर क्लोज करते हैं तो उसमें आपको पेनल्टी देनी पड़ती है। लेकिन इसमें आपको ऐसा कुछ नहीं है, इसमें आपको कोई पेनल्टी नहीं मिलेगी। अगर आपको जब भी बीच में ज़रूरत पड़ गया पैसे का तो आप इसको लिक्विडेट कर सकते हैं, आप थर्ड पर्सन को सेल कर सकते हैं। तो ये सब दोस्तों mutual fund का खासियत है और उसमें भी ये debt mutual fund का खासियत है। टैक्सेशन की बात कर लेते हैं दोस्तों। टैक्सेशन रूल क्या कहता है? देखिए एफडी में भी आपको रिटर्न पे टैक्स तो देना ही पड़ता है। आपको जितना भी उसमें रिटर्न मिलेगा या तो आपको वहीं पे टैक्स देना पड़ जाएगा बैंक में ही, नहीं तो आपका इनकम टैक्स में टैक्स भरना ही पड़ेगा। इसमें भी कुछ उसी तरह से है, अगर आप तीन साल या उससे कम का mutual fund लेते हैं, debt fund में इन्वेस्ट करते हैं, तो इसमें short term capital gain tax लगता है। Short term capital gain tax में क्या होता है कि आपको यहाँ पे कोई टैक्स देना नहीं पड़ेगा, लेकिन जितना भी आपको प्रॉफिट होगा वो आपके इनकम टैक्स में रिपोर्ट कर दिया जाता है, वहाँ पे आपके टोटल इनकम में जुड़ जाएगा। तो वहाँ पे आपको देखेगा कि कितना आपको mutual fund से आय मिला है, कितना आप उससे प्रॉफिट कमाए हैं। तो वहाँ पे अगर आप टैक्सेबल इनकम में आते होंगे तो वहाँ पे आपको टैक्स देना पड़ेगा। तीन साल से ज़्यादा का अगर आप mutual fund लेते हैं, तीन साल से ज़्यादा अगर आप इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पे आपको long term capital gain tax देना पड़ता है, और जो कि होता है कितना परसेंट, बीस percent. Long term capital gain tax बीस परसेंट आपको देना पड़ सकता है। अब आप समझें कि बीस परसेंट तो बहुत ज़्यादा टैक्स हो गया, लेकिन यहाँ पे आपको एक एडवांटेज मिल जाता है इंडेक्सेशन का। इंडेक्सेशन क्या होता है आपको शॉर्ट टर्म में समझा देते हैं। इंडेक्सेशन क्या होता है कि जैसे आज आप दो लाख रुपया इन्वेस्ट किए, पाँच साल के लिए किए, पाँच साल के बाद वो आपको तीन लाख मिला, तो एक लाख का यहाँ प्रॉफिट हुआ, तो दो लाख पे एक लाख प्रॉफिट दिख रहा है। लेकिन इंडेक्सेशन में क्या होता है, इंडेक्सेशन में देखा जाता है दो लाख जो आज आप इन्वेस्ट किए, पाँच साल के बाद उस दो लाख का कितना वैल्यू है, या मुद्रास्फीति आपको समझते हैं कि कितना मतलब महंगाई बढ़ा है, उस हिसाब से उसको कैलकुलेट किया जाता है। जैसे दो लाख, अभी दो लाख को कोई सामान खरीद रहे हैं, पाँच साल के बाद वही सामान आपको ढाई लाख में मिल रहा है, तो यानी कि पचास हज़ार बढ़ गया, तो वहाँ पे आपको ढाई लाख से कैलकुलेट किया जाएगा कि ढाई लाख पैसा बढ़ के वो तीन लाख हुआ, यानी कि आपको पचास हज़ार ही प्रॉफिट हुआ है। तो आपको जो भी टैक्स देना पड़ेगा वो पचास हज़ार पे ही देना पड़ेगा, ना कि एक लाख पे। तो इतना हम लोग दोस्तों डेट mutual fund के बारे में जान चुके हैं, fixed income mutual fund के बारे में जान चुके हैं। वीडियो आपको पसंद आ रहा है दोस्तों तो वीडियो को आपको लाइक करना है, अपने दोस्तों का शेयर करना है, और अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दीजिए, ताकि हम भी आगे ऐसे ही और बहुत सारे अच्छे वीडियो लाते रहें आपके लिए। आइए अब आगे जानते हैं दोस्तों इसका कितना रिटर्न मिलता है, कितना क्या-क्या मिलता है। जानते हैं कि mutual fund काम कैसे करता है, कितना रिटर्न मिलेगा, कितना इन्वेस्ट करेंगे। इस रिटर्न जानने के लिए दोस्तों हम लोग सीधे ग्रो की वेबसाइट पे चलते हैं और वहां पे आपको दिखाएंगे कि कितना इन्वेस्ट करेंगे तो कितना रिटर्न मिलेगा। ये देखिए दोस्तों हम लोग जो है ग्रो के वेबसाइट पे आ गए हैं। इसमें लिस्ट दिया हुआ है डेट mutual fund का, जो कि अभी टॉप परफॉर्मर है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आदित्य बिरला का है जो कि एक साल में सेवन पॉइंट थ्री परसेंट दे रहा है, यूटीआई है जो कि फाइव पॉइंट सेवन दे रहा है, निप्पन इंडिया का जो है वो सिक्स पॉइंट फाइव दे रहा है। इसी तरह से और भी देखते हैं नीचे और भी बहुत सारा दिया हुआ है। फिर देखिए यहाँ पे यूटीआई शॉर्ट ड्यूरेशन है जो कि सेवन पॉइंट सिक्स दे रहा है, Nippon India ultra short duration fund है जो कि सेवन पॉइंट सेवन दे रहा है। इसी तरह से इसमें बहुत सारा लिस्ट दिया हुआ है, तो आप इसको नीचे करके पूरा वेबसाइट पे देख सकते हैं। व्यू ऑल करेंगे तो यहाँ पे देखिए कितना फंड दिखेगा। व्यू ऑल में यहाँ पे देखिए तीन सौ नवासी mutual fund का लिस्ट दिया हुआ है, तो आप अपने हिसाब से देख सकते हैं। यहाँ पे देखिए एक साल में सेवन पॉइंट टू सिक्स परसेंट दे रहा है और तीन साल में जो दे रहा है वो तेरह दशमलव दो छः परसेंट और पाँच साल में एट पॉइंट नाइन परसेंट। उसी तरह से नीचे देखिए बैंक ऑफ इंडिया वाला है, एक साल में six point three seven percent दे रहा है, तीन साल में बारह दशमलव दो पाँच और चार पाँच साल में चार प्रतिशत। तो मोटा मोटी देखें तो एक साल में लगभग सात प्रतिशत सवा सात प्रतिशत तक रिटर्न इसमें मिल रहा है। और पाँच साल में तो रिटर्न घट के और बहुत कम हो जाता है, किसी में पाँच प्रतिशत, किसी में चार प्रतिशत, किसी में छः प्रतिशत, तो इस तरह से रिटर्न मिलता है। तो एक fixed income mutual fund है वो शॉर्ट ड्यूरेशन के लिए ही सही दिख रहा है, सात साढ़े सात परसेंट तक आपको रिटर्न अच्छा मिल रहा है।
अगर आप एफडी भी कराते हैं तो एफडी में भी मोटा मोटी आपको सात परसेंट रिटर्न मिल ही जाता है। तो इस तरह से देखें दोस्तों तो एक साल में एवरेज जो है fixed income mutual fund में आपको सिक्स पॉइंट नाइन यानी यानी कि लगभग सात परसेंट रिटर्न मिल रहा है और एफडी में भी सात परसेंट मिलता है। और अगर आप चार सौ चौवालीस दिन वाला, तीन सौ निन्यानवे दिन वाला बैंक का एफडी करते हैं तो उसमें सवा सात परसेंट, सीनियर सिटीजन को सात दशमलव सात परसेंट, सात दशमलव सात पाँच परसेंट तक मिल रहा है। तो आप अपने हिसाब से देखिए कि आपको कहाँ पे इन्वेस्ट करना उचित लगेगा। mutual fund fixed income में करेंगे या फिर एफडी में, वो आपकी राय है, लेकिन दोनों में लगभग लगभग सेम रिटर्न मिल रहा है एक साल में। हाँ, ज़्यादा साल तीन साल के लिए करते हैं तो तीन साल में जो है fixed income mutual fund में आपको ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है और बैंक एफडी में आपको कम रिटर्न मिलता है।